नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Redmi Note 9 में आप फ़ोटो हाइड कैसे कर सकते हैं प्राइवेट एल्बम में और प्राइवेट एल्बम की फ़ोटो आप कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे इसकी सेटिंग करने के लिए आप चले जाएंगे गैलरी में और गैलरी में आपको यहाँ पे जो भी फ़ोटोज़ है आपकी, तो जैसे कि ये आपको हाइड करनी है तो यहाँ पे आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे इस टाइप से। जब ये सेलेक्ट कर लेंगे तो ब्लू कलर का चेक मार्क हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पे ऐड टू एल्बम पे आप क्लिक करेंगे और ऐड टू एल्बम पे जाने के बाद इसको प्राइवेट एल्बम पे क्लिक करना है और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आपको Xiaomi cloud activate करने के लिए बोला जा रहा है, तो इसको आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो Xiaomi cloud जैसे ही एक्टिवेट करेंगे तो यहाँ पे कैमरा तो कंपलसरी होता है कि इसकी फ़ोटो ये सिंक करेगा ही करेगा। तो इसमें से आप चूज़ कर लेंगे जो फोल्डर आपको सिंक करना है। सिंक करने का मतलब ये होता है कि अगर आपकी गैलरी में से डिलीट हो गया तो Xiaomi account में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद साइन इन MI account पे क्लिक कर लूँगी। तो यहाँ पे आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन खुल के सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और नेक्स्ट कर दूंगी। तो यहाँ पे आपके फ़ोन पे एक ओटीपी जाता है। तो यहाँ पे आपके फ़ोन पे ओटीपी जा चुका है और ये अपने आप डिटेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो फ़ोटोज़ है वो हाइड हो चुकी है प्राइवेट एल्बम में और वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। अब बात रही कि प्राइवेट फ़ोटो आप देखें कैसे, तो यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करके ऐसे दबा के छोड़ना है तो आपके सामने इस टाइप से आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने जो भी सेट कर रखा है प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे तो यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। तो ये रहा आपका प्राइवेट फोल्डर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ोटो मैंने हाइड कर रखी थी और इसको अब अनहाइड करना है, वापस से आपको गैलरी में लेके जाना है। तो इसके लिए आप इसको ऐसे दबा के रखेंगे और इसके बाद आपको रिमूव फ्रॉम प्राइवेट एल्बम पे क्लिक करना है। जो बीच वाला ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद ये स्टोरेज एल्बम, मतलब स्टोरेज के लिए बोल रहा है कि कहाँ पे इसको दोबारा से ऐड करना है। तो मैं कैमरा पे क्लिक कर दूंगी तो ये कैमरा में मेरा ऐड हो गया है, ठीक है। तो अब ये कैमरे में फ़ोटो दिखने लग गई है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।